नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के शिक्षा मंत्री का दावा फेल, इकतीस लाख बच्चों को अब तक नहीं मिली किताबें। Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के निर्देश का पालन राज्य के अधिकारी से लेकर शिक्षक तक नहीं कर रहे हैं। नतीजा यह है कि राज्य के इकतीस लाख छात्र छात्राओं को अभी तक पाठ्य पुस्तकें नहीं मिली है। वे बिना किताबें के ही पढ़ने को मजबूर हैं। बता दें, एक जुलाई से नई शैक्षणिक सत्र शुरू होने के साथ शिक्षा मंत्री ने सभी जिलों को निर्देश दिया था कि एक सप्ताह में सभी बच्चों को किताबें उपलब्ध करा दी जाए। इसके बावजूद निर्देशन के बाद अड़तीस लाख छात्र छात्राओं में से साढ़े छः लाख बच्चों को ही किताबें मिल सकी है। अभी भी इकतीस लाख बच्चे किताबों से वंचित हैं। बता दें, सत्र शुरू होने के पूर्व स्कूलों में सात लाख बच्चों के बीच किताबें बांटी गई थी। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के ई विद्या वाहिनी की रिपोर्ट से इसका खुलासा हुआ है। Jharkhand में 12 जुलाई तक बारिश के आसार हैं। हालांकि हल्के से मध्य दर्ज की बारिश की संभावना जताई जा रही है। 10 जुलाई से एक बार फिर मानसून एक्टिव हो सकता है। बता दें, कुछ स्थानों पर हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। वहीं मौसम विभाग की माने तो बारिश के साथ मेघ गर्जन भी हो सकता है। इस दौरान वज्रपात की भी आशंका है। इसे लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। Jharkhand के सभी हिस्सों में कई दिनों के बाद कल बंगाल की खाड़ी से मानसूनी हवा ने प्रवेश किया है। बालू के अवैध खनन में लगे नाव मालिकों की पहचान का आदेश। Jharkhand के जामताड़ा विधायक इरफान अंसारी का सीएम को अवैध बालू खनन के नज़ारे का वीडियो ट्वीट किए जाने का असर शनिवार को दिखा। धनबाद तथा जामताड़ा प्रशासन ने अलग अलग कार्रवाई की है। धनबाद के डीसी संदीप कुमार सिंह आला अधिकारियों के साथ छापेमारी के लिए बेजड़ा घाट पहुंचे। वहीं डीसी ने निरकुंडा के सुंदरनगर बालू घाट का भी निरीक्षण किया। दूसरी ओर जामताड़ा प्रशासन की टीम अधिकारियों के साथ बेजरा घाट में छापेमारी के लिए पहुंची। हालांकि छापेमारी में बालू का अवैध खनन करवाने वाले पकड़ नहीं आए। अवैध कारोबारियों को इस बात का अंदेशा हो गया था कि प्रशासन के अधिकारी कार्रवाई के लिए शनिवार को जरूर आएंगे। राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार के लिए टीचर नहीं ले रहे रुचि। Jharkhand के शिक्षक राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार के लिए आवेदन जमा करने में रुचि नहीं ले रहे। अब तक राज्य के सरकारी व मान्यता प्राप्त स्कूलों के बावन हज़ार चार सौ तिरानवे शिक्षक में से अट्ठासी शिक्षकों ने ही आवेदन जमा किया है। इनमें से भी इकतीस शिक्षकों का ही आवेदन अंतिम रूप से जमा हो पाया है। वहीं संतावन शिक्षकों का पंजीयन अंतिम रूप से नहीं हो पाया है।
बता दें, राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार के लिए आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि 10 जुलाई है। पहले यह तिथि एक से 30 जून निर्धारित थी, इसे बाद में बढ़ाकर 10 जुलाई तक कर दिया गया है। राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार के लिए चयनित शिक्षक को शिक्षक दिवस के मौके पर सम्मानित किया जाता है। Jharkhand में अब डीएल के लिए नहीं दौड़ना होगा कार्यालय। लर्निंग लाइसेंस के बाद वाहन टेस्ट में पास होने पर ड्राइविंग लाइसेंस देने के समय डीटीओ कार्यालय में फिर से फोटोग्राफी व अन्य कार्यों पर परिवहन विभाग के सचिव के के सोन ने रोक लगा दी है। सभी डीटीओ इसे लेकर पत्र भेजा गया है। बता दें, कहा गया है कि लर्निंग लाइसेंस लेने के समय आवेदक की ओर से दस्तावेज जमा किए जाते हैं, डीटीओ कार्यालय की ओर से फोटोग्राफी कराई जाती है। ऐसे में वाहन टेस्ट में सफल होने वाले आवेदकों को ड्राइविंग लाइसेंस देने के लिए फिर से फोटोग्राफी या किसी अन्य कार्य के लिए नहीं बुलाया जाए। ऑनर बुक और ड्राइविंग लाइसेंस के लंबित मामलों का निपटारा हटा इनपुट के बाद हो। वहीं कोई भी स्मार्ट कार्ड बिना एंट्री किए डिस्पैच करने वाले कर्मियों पर सख्त कार्रवाई होगी। श्रावणी मेले के लिए नौ इको कंपनी पहुँची देवघर। पीएम मोदी के देवघर आगमन पर सुरक्षा एवं शांति व्यवस्था और आगामी श्रावणी मेले में कांवरियों को सुलभ दर्शन कराने को लेकर नौ रक्षा वाहिनी सहित तकरीबन एक हज़ार पुलिसकर्मी देवघर पहुँच गए हैं। तत्काल इनमें से महिला बटालियन को देवघर पुलिस प्रशासन की ओर से डंडवा नदी के समीप बनाए गए डोम पंडाल में ठहराया गया। वहीं रैफ के बटालियन को उनके पुराने पसंदीदा स्थल आरएल सराफ स्कूल मैदान परिसर में ठहराया गया है, जबकि अन्य महिला बटालियन को कुमैठा स्टेडियम के समीप एक शिक्षण संस्थान में ठहरने की व्यवस्था की गई है। देवघर आई रांची के मेयर ने बाबा मंदिर थाना प्रभारी पर लगाया आरोप। पीएम मोदी के कार्यक्रम में शामिल होने देवघर आई रांची की मेयर आशा लाकड़ा शनिवार को बाबा दरबार पहुँची। इस दौरान उन्होंने बाबा मंदिर थाना प्रभारी पर बदसलूकी का आरोप लगाया है। मेयर ने कहा है कि बाबा नगरी आने के बाद अगर बाबा की पूजा नहीं करे तो जीवन बेकार है, इसलिए बाबा मंदिर पूजा करने के लिए पहुँचे थे। जिस द्वार से हम प्रवेश किए उस द्वार से गर्भ जाने के लिए हजारों लोग प्रवेश कर रहे थे। पूजा कर जब निकले तो बाबा मंदिर थाना प्रभारी स एसआई यशवंत सिंह पर बदसलूकी का आरोप लगाई है। देवघर में सुबह छः बजे से शाम सात बजे तक शहर में भारी वाहनों की नो एंट्री। पीएम मोदी देवघर आगमन के दिन 12 जुलाई की सुबह छः बजे से शाम सात बजे तक देवघर शहर में भारी वाहनों का प्रवेश पूर्णतः प्रतिबंध रहेगा।
हालाँकि यात्री वाहनों के लिए पुलिस प्रशासन द्वारा कुछ वैकल्पिक मार्ग भी घोषित किए गए हैं। इस संबंध में पुलिस प्रशासन द्वारा आम सूचना भी प्रकाशित कराई गई है। जानकारी के मुताबिक प्रधानमंत्री के आगमन के दिन शहरी क्षेत्र नगर सहित जसीडीह, कुंडा, मोहनपुर थाना क्षेत्रों में multi axle vehicles, Hyva, truck, trailer, मालवाहक आदि वाहन का प्रवेश पूर्ण रूपेण 12 जुलाई की सुबह छः बजे से शाम सात बजे तक बंद रखने का निर्णय लिया गया है। जेएमएम नेता पंकज समेत चौदह को नोटिस जारी। सीएम हेमंत सोरेन के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा सहित चौदह लोगों के यहां शुक्रवार को शुरू हुई प्रवर्तन निदेशालय की छापेमारी शनिवार को खत्म हो गई। इन चौदह लोगों को ईडी ने पूछताछ के लिए शनिवार को नोटिस देकर रांची कार्यालय बुलाया है। मालूम हो कि जून 2020 में बरहरवा में हॉट बाजार की बंदोबस्ती के टेंडर को लेकर दो पक्षों में हुए विवाद के मामले में यह जांच हो रही है। इस छापेमारी में ईडी टीम ने पत्थर व्यवसायी हीरा भगत के यहां से तीन करोड़ रुपए बरामद किए हैं। पाँच दिनों से गुमला में पेयजल आपूर्ति ठप। गुमला शहर में पाँच दिनों से पेयजल आपूर्ति बंद है, जिससे शहर की इक्यावन हजार आबादी परेशान है। रविवार को बकरीद पर्व है, ऐसे में पानी नहीं मिलने से मुस्लिम धर्मावलंबी सबसे ज़्यादा परेशान हैं। वहीं पाँच दिनों से पानी पीने का नहीं मिलने के कारण लोग खरीद कर पानी पी रहे हैं। पानी संकट का यह मुद्दा गुमला के विभिन्न सोशल मीडिया में भी छाया रहा है। टाटा स्टील के तेरह हजार कर्मियों का पेट्रोल भत्ता बढ़ा। टाटा स्टील के कर्मचारियों के पेट्रोल अलाउट पर टाटा स्टील प्रबंधन और टाटा वर्कर्स यूनियन के बीच समझौता पर सहमति बनी है। समझौता के तहत पुराने ग्रेड के कर्मियों के दो पहिया वाहन के पेट्रोल अलाउंस में चार सौ पच्चीस रुपये और न्यू सीरीज कर्मचारी के अलाउंस में चार सौ पचहत्तर रुपये की बढ़ोतरी हुई है, जबकि चार पहिया वाहन में पुराने ग्रेड के कर्मियों के पेट्रोल अलाउंस में पाँच सौ रुपये और न्यू सीरीज के कर्मियों के अलाउंस में पाँच सौ पचास रुपये की बढ़ोतरी हुई है। समझौता एक अप्रैल 2022 से इकतीस मार्च 2027 पाँच साल के लिए हुआ है। पीएम मोदी के कार्यक्रम को लेकर देवघर पहुँची एसपीजी। 12 जुलाई को पीएम मोदी के आगमन को लेकर दिल्ली से एसपीजी की टीम देवघर पहुँच चुकी है, जिसमें एसपीजी के आईजी, तीन आईजी रैंक के अधिकारी व एक अन्य अफसर शामिल हैं। एसपीजी के शेष अधिकारी व जवान भी शाम तक पहुँच जाएँगे। मिली जानकारी के अनुसार एसपीजी के अधिकारी प्रधानमंत्री की सुरक्षा संबंधी प्रधानमंत्री की तैयारी को अंतिम रूप देंगे। आईजी एसपीजी अपनी पूरी टीम के साथ तीनों कार्यक्रम स्थल व जिस रूट से प्रधानमंत्री गुजरेंगे वहां जायजा लेगी। सभी इलाके की सुरक्षा व्यवस्था की बारीकी से जांच करें।
देवघर में सरकारी गेस्ट हाउस समेत बड़े होटल की बुकिंग 12 तक रद्द। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 12 जुलाई को देवघर आ रहे हैं, जिसकी तैयारी लगभग पूरी हो चुकी है। एयरपोर्ट से लेकर बाबा मंदिर समेत शहर के कई स्थानों पर पीएम मोदी के बड़े बड़े कट आउट लग चुके हैं। पूरे शहर को पीएम मोदी के पोस्टर और भाजपा के झंडे से पाट दिया गया है। पीएम मोदी के देवघर कॉलेज जाने वाले वीआईपी मार्ग को रात में भी तैयार किया जा रहा है। बता दें, बैद्यनाथ मंदिर में पीएम की पूजा अर्चना और एयरपोर्ट में उद्घाटन कार्यक्रम में पीएम मोदी का भाषण देवघर कॉलेज मैदान की सभा में मौजूद लोग भी देख व सुन पाएंगे। वहीं दिल्ली एयरपोर्ट, गृह मंत्रालय, स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी सहित एसपीजी की टीम के आगमन को देखते हुए शहर के बड़े होटलों व सरकारी गेस्ट हाउस की बुकिंग जिला प्रशासन ने 12 जुलाई तक के लिए रद्द कर दी है। बड़े होटलों को जिला प्रशासन ने अपने अधीन लेते हुए नई बुकिंग नहीं करने का सख्त निर्देश दिया है। द्रौपदी मुर्मू या यशवंत सिन्हा पर हेमंत सोरेन ने अब तक नहीं खोले पत्ते। भाजपा एसटी मोर्चा राष्ट्रपति चुनाव में एनडीए उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू के समर्थन के लिए सत्तारूढ़ दल झामुमो पर दबाव बनाएगा। मोर्चा कार्यकर्ता राज्य के तमाम आदिवासी संगठनों को इस बात के लिए प्रेरित करेंगे कि वे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिख राष्ट्रपति उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू को सहयोग करने का आग्रह करें। शनिवार को प्रदेश भाजपा कार्यालय में एसटी मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष समीर उरांव की अध्यक्षता में हुई बैठक में इस बात की सहमति बनी है। बकरीद पर Jharkhand में धार्मिक स्थलों पर बड़ा पहरा। इस बार बकरीद को लेकर राज्य में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। हाल के कुछ दिनों में सांप्रदायिक तनाव को देखते हुए प्रशासन अलर्ट और सभी संवेदनशील क्षेत्रों की गतिविधियों पर नजर रख रहा है। बकरीद के दौरान सुरक्षा व्यवस्था को देखते हुए पर्याप्त संख्या में दंडाधिकारियों को भी प्रतिनियुक्त किया गया है, ताकि समय रहते बिगड़ते माहौल को रोका जा सके। संवेदनशील क्षेत्रों में अतिरिक्त पुलिस बल के अलावा सीसीटीवी कैमरे पर्याप्त संख्या में लगाए गए हैं, जिसकी कंट्रोल रूम से मॉनिटरिंग की जा रही है। Jharkhand में 100 प्लस स्कूलों में शुक्रवार को साप्ताहिक अवकाश, जांच के आदेश। रविवार की जगह शुक्रवार को अवकाश की अनुमति सिर्फ उर्दू विद्यालयों को प्राप्त है। गैर उर्दू विद्यालयों में शुक्रवार को अवकाश नहीं हो सकता, चाहे वह मुस्लिम बहुल क्षेत्रों में स्थित स्कूल क्यों न हो या चाहे वहां पढ़ने वाले अधिक बच्चे मुस्लिम क्यों न हो। बता दें, जामताड़ा में 100 से अधिक विद्यालयों में शुक्रवार को अवकाश दिया जा रहा है, जबकि वे सभी स्कूल उर्दू स्कूल नहीं हैं। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग इस पर कार्रवाई कर सकता है।
शराबी पिता ने पाँच माह के बच्चे को पाँच हजार में बेचा। Jharkhand की राजधानी रांची में नशे की खातिर शराबी पिता के द्वारा अपने दूधमुहे बच्चे का सौदा करने का मामला सामने आया है। घटना टाटी सिलवे थाना क्षेत्र के बड़ाम इलाके की है। बता दें, यहाँ नशे के लिए कलयुगी पिता पर अपने पाँच महीने के बच्चे को पाँच हजार रुपये में बेचने का आरोप लगा है। बच्चे को गोद लेने वाली महिला पूजा ने बताया कि शनिचर बच्चे को पालने में सक्षम नहीं था, वो गड्ढा खोदकर बच्चे को दफन करने वाला था, जिस कारण उन्होंने बच्चे को गोद लिया है। इसके बदले में उन्होंने शनिचर को पाँच हजार रुपये दिए हैं। वैष्णो देवी और अमृतसर जाने के लिए रांची से स्पेशल ट्रेन। भारतीय रेलवे आईआरसीटीसी पर्यटकों के लिए ट्रेन के जरिए स्वदेश दर्शन शुरू कराने जा रहा है। इसके तहत यात्री वैष्णो देवी के साथ साथ अमृतसर की यात्रा भी कर सकते हैं। बता दें, सात अक्टूबर को रांची से खुलने वाली स्पेशल ट्रेन स्वदेश दर्शन के लिए रवाना होगी। यह ट्रेन धनबाद, कुल्टी और जसीडीह होते हुए वैष्णो देवी और अमृतसर जाएगी। इस स्वदेश दर्शन यात्रा के लिए तीन श्रेणी के टिकट रखे गए हैं, जिसमें बजट श्रेणी के लिए प्रति व्यक्ति बारह हज़ार तीन सौ तीस रुपये, वहीं स्टैंडर्ड श्रेणी के लिए चौदह हज़ार साठ रुपये और कंफर्ट श्रेणी के लिए अट्ठाईस हज़ार तीन सौ बासठ रुपये यात्रियों को चुकाने होंगे। यह पूरी यात्रा छः रात और छः दिनों के लिए होगी। टिकट बुकिंग के लिए यात्री 24 घंटे हेल्पलाइन नंबर पचासी पंचानवे तिरानवे उनासी जीरो दो पर संपर्क कर सकते हैं। Jharkhand में लगातार बढ़ रहा कोरोना संक्रमण, एक्टिव केस 542। Jharkhand में कोरोना संक्रमण गति दोबारा तेज हो गई है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा 8 जुलाई तक जारी आंकड़ों पर गौर करें तो राज्य में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या 542 हो गए हैं। वहीं रांची में अंठावन एक्टिव केस हैं, जो कुल एक्टिव केस का 10 फीसदी है। रांची के अलावा पूर्वी सिंहभूम, देवघर और बोकारो में भी कोरोना संक्रमण लगातार बढ़ रहा है। पारा शिक्षकों ने वेतन के लिए बीईओ को घेरा। ओरमांझी प्रखंड के 170 पारा शिक्षकों ने वेतन की मांग पर शनिवार को पारा बीआरसी में बीईओ निर्मला कुमारी का घेराव किया। पारा शिक्षकों का कहना है कि शत प्रतिशत एमडीएच की राशि छात्रों को देकर शपथ पत्र की रिपोर्ट हेडमास्टर को बीआरसी में जमा करनी थी। कुछ स्कूल का शपथ पत्र जमा नहीं हुआ है, उसी को आधार बनाकर पारा शिक्षकों का मानदेय रोक दिया गया है, जो अनुचित है।
बाल संप्रेक्षण गृह और खुला आश्रय में बच्चों के लिए सर्वोत्तम व्यवस्था बहाल होगी। Ranchi में बाल संप्रेक्षण गृह, बाल गृह, खुला आश्रय गृह और विशिष्ट दत्तक ग्रहण संस्थान में रहने वाले आवासीय बच्चों के सर्वोत्तम देखभाल के संबंध में जारी मानक के अनुसार व्यवस्था बहाल की जाएगी। प्रक्रिया के अनुपालन के लिए शनिवार को Ranchi समाहरणालय सभागार में उपायुक्त छवि रंजन की अध्यक्षता में बैठक हुई। उन्होंने बताया कि मानक के मुताबिक वहां रहने वाले बच्चों के लिए शिक्षा, कौशल विकास और मनोरंजन की व्यवस्था होगी। स्कूल फीस नहीं चुकाने पर गढ़वा के छह बच्चे आंध्र प्रदेश में बंधक। मुफ्त पढ़ाई के झांसे में आकर आंध्र प्रदेश के एक स्कूल में नामांकन कराने वाले रांका के छह बच्चों को बंधक बनाने का मामला सामने आया है। बरवाडीह के राजनाथ उरांव ने गढ़वा बाल कल्याण समिति के अध्यक्ष को आवेदन देकर अपने चार बेटे बेटियों समेत सभी छह बच्चों को मुक्त कराने की गुहार लगाई है। उनके आवेदन पर सीडब्ल्यूसी ने आंध्र प्रदेश की चाइल्ड लाइन को बंधक बच्चों के बारे में जानकारी दी है। राजनाथ ने आवेदन में बताया है कि रेहला की सोमलता तिवारी ने उनसे संपर्क कर अच्छे स्कूल में बच्चों के नामांकन और स्नातक तक मुफ्त शिक्षा का झांसा दिया था। धन्यवाद।